हलो प्रेंड्स चलो आज दिखने मेले हम एक्सरेटरी प्रोड़क्ट्स क्या है और एक्सरेशन क्या है तो इस वीडियो में हम इन डिटिल में जा रहेंगे कि एक्सरेटरी प्रोड़क्ट्स कौन से कौन से रहें और वह कैसे तैयर होते तो जो जनरते क्सरेशन जो है क्या हुआ है १। हम इस इूडियो सेरिज में देखने में तो इस चैक्टर के शुरुवात में हहम क्या देखेंगे कि एक्शन जो और यहां से तैयर होते हैं तो हमारे मेटाबोलिजम है मेटाबोलिजम मीन्स क्या कि हम जो कुछ भी फूट डाइट करते हैं खाते हैं तो उसके बाग उसका क्या होता है वो उसको हम कहते हैं मेटाबोलिजम तो अपकर मेटाबोलिजम जो फाइनल प्रोड़क्ट जो है जो आते हैं तो वो क्या रहते हैं हमारे एक्सुटरी प्रोड़क्ट रहते हैं तो देखो यहां पर हमारे कंजम्शन में क्या क्या सकता है डाइट में क्या क्या सकता है तो उसमें फैट आ सकता है क कि हम क्या करते हैं बराबर तो spinnash lute में क्या रहते हैं? abundant cells रहते हैं cells में क्या रहेंगे? Nuplis भी रहेंगे Nuplis में Nuplis के अंदर genetic metal रहेगा genetic metal में obviously nitrogenous basis आते हैं vitamins और minerals हो तो रहते ही रहते हैं कुछ minerals और vitamins minerals तो water soluble होते ही है मगर कुछ vitamins water soluble होते हैं कुछ नहीं होते तो vitamines water soluble होते हैं वे vitamins body में store yeah क्या किया जाते है और स्टर किया जाते ही जो vitamines water soluble हो ones wal so takes the cream नहीं होते हैं वो यहां जब fat metabolism होता है fat metabolism होते हैं वहाँ पे जो last color प्रोडड्ठ रहता है है वो क्या रहता है CO2 and H2O तो CO2 and H2O जो हो रहेगा तो वो इन दी फॉर्म of H2O जो है sweat के form में चला जाता है और CO2 क्या जाता है तो जो CO2 है वो CO2 केसे होता है जब हम respiration करते हैं okay respiration में हम जो exhale out करते है जो उसको हम जबहास से क्या करते है CO2 का excretion करते हैं तो यहां पर carbohydrate का भी metabolism में क्या होता है glucose से क्या होता है glucose से जो glycolysis होता है glycolysis से CTA होता है तो पुरा metabolism का जो last product है यह product जो है उसमें क्या आता है CO2 और H2O होता है तो CO2 और H2O आता है जो है तो वो excretory products क्या होता है excretion होता है यह last product जो है excretory products जो है तो CO2 हम क्या करते है respiration तो CO2 का क्या करते है excretion कर सकते मगर H2O जो sweat से ही कर सकते है sweating से भी होता है मगर जब large amount में H2O क्या होता है excretion होता है तब उसको क्या है special steps जो होती है जैसे कि हमारे kidney kidney जो रहती है वो filtration करते है ब्लड के दूरू और H2O का concentration है वो ज्यादा मत्रा में या कम मत्रा में जाना चाहिए वो वह आपे डिपेंड करते है तो हम इन डिटेल में जो आगे देखने वाले तो आगे के वीडियो जो है आप जरूर देखे देखों यहाँ पे जो प्रोटीन से और नाइट्रोजनस बेसे जो रहेगे उसमें जो लास्ट और एंड प्रोड़क्ट जो रहेगा वो क्या रहेगा अमाइन कंटेनिंग रहेगा और नाइट्रोजन कंटेनिंग रहेगा तो जो मेंली जो एंड प्रोड़क्ट जो है नाइट्रोजनस बेसे और नाइट्रोजनस प्रोड़क्ट जो है तो वो किसमें रहेंगे प्रोटीन में और नाइट्रोजनस बेसेस में रहेंगे तो यहा यहाँ पे nitrogen containing रहते हैं means यहाँ पे जो ammonia है और यहाँ पे भी ammonia है वह nitrogen containing रहते हैं इसलिए उसको हम कहते है जो नाय्ट्रोजनस वेस्टे है तो यह सकते है तो सब्सक्राइद करता है कि itself कैसे है तो देखो जब nitrogenous waste और nitrogenous waste product जो है वो तिन टाइप से क्या होता है एक स्रीड होता है एक तो है ammonia ओके पहला वाला दूसरा वाला जो है urea तिसरा वाला जो है uric acid तो यह क्या होता है animal to animal vary होता है जब vertebrate में और invertebrate में जब हम देखते हैं तो invertebrate में क्या होता है invertebrate में जो इक स्रीशन होता है हो uric acid होता है मगर यहां पर जो system यूज होती हो complex नहीं रहती मगर vertebrate में क्या होता है vertebrate में complex जो filtration system में इक स्रीशन सिस्टम में होती है केड़नी होती है देखो यहां पर nitrogenous waste क्या क्या आते है तो nitrogenous waste त्री तैप्स के है पहला वाला है ammonia दूसरा वाला है urea तिसरा वाला है uric acid तो इसमें होता क्या है देखो इसमें जो ammonia एक स्रीट होता है तो ammonia एक स्रीट होते समय वहां पर large amount of water की ज़रूर होती है क्योंकि जो ammonia रहता है वह ammonia क्या रहता है very toxic और toxic in nature रहता है इसके लिए यह बहुत ज्यादा toxic होता है और यह toxic ज्यादा रहता है इसलिए एक स्रीट करना जरूरे होता है और एक स्रीट करते समय इसको dissolve करने के लिए बहुत ज्यादा amount में water चाहिए तो water कितना चाहिए इस वह लगबग जब हम 1 gram ammonia NH4 ammonia को हम एक स्रीट करना चाहते है तो उसको लगब 500 ml मिस हाफ लिटर क्या लगेगा water लगेगा तब ही तब यह क्या होता है ammonia extract होता है ओके तो ammonia जो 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 animal है जो ammonia एक स्रीट करते तो उसको हम कहते है उस animal को हम कहते है ammonia अर्गानिजम उसको हम कहते है यहाप लिख देता हूं में देखो आमिन आमार अमीनोटिलिक और्गानिजम और जिसको मिस ammonia एक स्रीट करते समय जो प्रोसेस होती है हम उसको क्या कहते है amonotellism कहते है उस प्रोसेस को हम कहते है amonotellism amino-talism तो समझ में आया कि ammonia casex rate होता है तो ammonia जो एक स्रीट करते तो ओर्गेनिजम जो रहते है वो बॉनी फिशेश जो क्या करते है जो वाटर में ज्यादा वाटर में रहते है बोनी फिशेश रहते है जो एक्वाइटिक अंफिबियंस रहते है जो एक्वाइटिक इंसेक्ट जो रहते है वो क्या करते है मेंली आमोनिया एक्स्रिट करते है तो आमोनिया जब एक्स्रिट करते है तो वो क्या क एक्सरेटरी प्रोड़क्ट वह वहां से एक्सरेट करते हैं तो यह वह आमोनिया के बारे में उसके बार आता है यूरिया तो यूरिया जो है यो क्या है आमोनिया का दूसरा वाला फॉर्म है तो जब यह जो सीवोटू है यह सीवोटू और आमोनिया मिल के क्या होता है यहां ओर निथन कल्स है किलिए चैल में क्या होता है उसका और्री त्राहीं कल में भी ओरिड्ला में शाइकल तो जरस चारटी खुछी अचीनमध्य को में और करते होता है यूरीक अच्अीसनल में तो ये uric acid और urea दोनों भी यहाँ पे ornithine cycle से क्या होते है यहाँ पे ammonia और CO2 क्या होते है combine होते है और ornithine cycle through इसका conversion urea में होता है urea cycle और ornithine cycle जो है वो liver में होती है तो यह liver में होती है और उसका जो product है वो urea और uric acid आता है तो जो ornithine cycle है वो हम इन detail में अगले वीडियो में देखने वाले तो अगले वीडियो ज़रूर देखो कि ornithine cycle में क्या होता है कौन से enzymes यूज होते हैं और उसमें कौन से products का किसमें conversion होता है तो यहां पर क्या होता है जो end product है urea और uric acid आते हैं तो जो organism urea extract करते है जिससे के vertebrates तो vertebrates urea extract करते हैं उनको हम क्या कहते हैं urea ureotelic क्या कहते हैं उसको ureotelic ureotelic और उस process को हम क्या कहते हैं जिसको हम क्या करते हैं यूरिया यूरियोटलिसम यूरियो टेलिजम और यूरिक आसिड जो और्गिनिजम एकसर्ट करते हैं तो उस और्गिनिजम को हम गया कहते हैं यूरियो यूरिको टेलिक यूरिको टेलिक और जो और्गिनिजम जिस प्रोसेस से उसको एकसर्ट करते हैं किसको यूरिक अशिर्टिको दूसको हम कर advocation फिस प्लाकार क्या होता है इस प्लाकार जो एक्सरेट प्रोडट्स जो है ओ एक्सरेट होता है और अन्हाने certaines सैकल जो है हम अगले वीडियो में इन डीटेल में देखने वाले तो ज़रूर देखिए अगले और Osmo Regulations क्या है तो जो एक्सरिशन होता है एक्सरिशन मींस क्या एक्सरिशन मींस जो प्रोड़क्ट जो है हमारे बोडी में से बहार एक्सरिट करना उसको हम कहते है एक्सरिशन कहते है परावर तो उसमें हम कहते है देखो तो पहला वाया जो है एक्सरिशन को कुछ कि टो इसको करते हैं उसको हम क्या कहते हैं आछの चरूब करते उसको एक्सरेट करते नहीं बहुत बहुत okay क्योंकि वह हमारे body का part नहीं आता मगर हम जब एसको हम और एक्सरीशन ने बहुते नहीं होगे मगर जब हम अमारे भल र्य एक्सरिट करते तो उसको हम श्रिशन कहते है और जो इस ड्यकोली आपको पता ही यह कि यе जो अस्मों है उसको हुम थे अस्मोसिस ये ये है आप्मो सिस्टरण है और येरीगुलेशन जो है रीगुलेशन मिस रिगुलेट है θα ऑंपे जब आस्मोंसीस रेगुलेट होता है हम इसका इसे देखो यहाँ पर इस सेल से और इस इंवर्मेंट में यह क्या है वाटर है वाटर और मिनरल से वरवर कि यहां पर होता क्या है यहां पर सुरियम का कॉंसेंट्रेशन रहेगा और सीयल को कॉंसेंट्रेशन रहेगा और वाटर का कॉंसेंट्रेशन तो यहां पर क्या होता है यहां पर जो कॉंसेंट्रेशन है तो कॉंसेंट्रेशन मेंटिम के जाता है कुछ सियल अंदर आ सकते हैं किसमें क्या होता है क्या होता है जो मोटे भी मतर चन्ज होगया है बड़ावर आस्मोसिस होने के बाद उसको मेंटेन करने टी प्रोसेस को उसको हम क्या कहते है रेगुलेच्ञ तो उसको हम क्या किए uthra Прwości caraj अगले विडियो में हम देखने वाले unifrennable cycle और उसके अगले व्डियो में हम देख replen़ एक्शेटरियन सिस्टम आपको ए विडियो अच्छी लगये हो तो आपकी फ्रेंस के साद छ爷र करो और हमारी चानल को सब्सक्राइब को थेंक्यो